सभी साथियों को नमस्कार। साथियों, आज के वीडियो में सशस्त्र सीमा बल यानी एसएसबी अधिनियम 2007, यह वीडियो एसएसबी के उन जवानों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है जो LDC Exam के द्वारा कांस्टेबल से हेड कांस्टेबल या कांस्टेबल हेड कांस्टेबल से सब इंस्पेक्टर या सभी जो भी अधीनस्थ अधिकारी या एसओज हैं वो असिस्टेंट कमांडेंट का एग्ज़ाम देना चाहते हैं। क्योंकि आप लोगों को पता होगा पूरे सीएपीएफ पैरामिलिट्री फोर्स में LDC Exam होता है और उसमें जब एक LDC Exam होता है तो एक पेपर प्रोफेशनल सब्जेक्ट से होता है, जिसमें उस डिपार्टमेंट के act rule, मैनुअल और जो भी संबंधित हो, सब्जेक्ट होते हैं उनसे क्वेश्चन, साथ ही कुछ ऐसे कॉमन प्रोफेशनल में आते हैं जैसे एचआरए हो गया, स्कूल सब्सिडी हो गया और कुछ फाइनेंस पावर्स हैं जैसे जीएफआर रूल बोलते हैं, जनरल फाइनेंस रूल्स, उससे क्वेश्चन आते हैं, वेपन्स के क्वेश्चन आते हैं और इसके अलावा जितना भी फील्ड क्राफ्ट टैक्टिस है, यानी कि जो भी अम्बुस हो गया, घात लगाना हो गया या उसमें जो भी फील्ड क्राफ्ट में पूरा होता है वो सभी के कॉमन क्वेश्चन आते हैं। तो दोस्तों आज हम ज़्यादा इस पर दो ही ज़्यादा नहीं बनाएंगे क्योंकि बहुत बड़ा वीडियो बाद में बनाएंगे, अभी छोटा सा वीडियो बनाएंगे एक हम, जिसमें दो ही धाराएं, जिसमें मान लिया आपकी परिभाषाएं बहुत सारी हैं वो कवर करेंगे। तो चलते हैं सशस्त्र सीमा बल अधिनियम 2007। तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि एसएसबी का जो अधिनियम है कब बनाया गया, 2007। इसमें दोस्तों अध्याय वन में दिया गया है धारा नंबर एक में संक्षिप्त नाम और प्रारूप। तो यहाँ से भी क्वेश्चन कई बार आया है। इस अधिनियम का संक्षिप्त नाम सशस्त्र सीमा बल अधिनियम 2007 है। यह उस तारीख से लागू होगा जब से केंद्र सरकार राजपत्र में अधिसूचना द्वारा नियत किया गया है। दूसरा परिभाषा है। इस अधिनियम में संदर्भ परिभाषाएं अन्यथा उपेक्षित न हो निम्न परिभाषाएं दी गई हैं। परिभाषा का मतलब कुछ ऐसी चीजें अलग से परिभाषा के तौर पर दी गई हैं जिनके बारे में पहले ही बता दिया गया ये चीजें जो पूरे अधिनियम में कहीं ना कहीं act rule, discipline, undiscipline से संबंधित है। जैसे सबसे पहले है सक्रिय ड्यूटी। तो यहाँ पर क्वेश्चन ये भी आता है अधिनियम की धारा दो के ए में क्या है, बी में क्या है, तो आपको ये भी चीज याद रखनी है, इसका एक सूत्र बना लेना है। तो सबसे पहला ए में है सक्रिय ड्यूटी, जिसको एक्टिव ड्यूटी भी बोला जाता है। इस अधिनियम के अधीन किसी व्यक्ति के संबंध में सक्रिय ड्यूटी से बल के सदस्य के रूप में उसकी उस अवधि के दौरान की है जिसमें वह व्यक्ति बल के किसी ऐसे यूनिट से जो किसी शत्रु के विरुद्ध सक्रियाओं में लगाया हुआ हो, यानी ऐसी यूनिट जो किसी शत्रु के विरुद्ध उसको, उस शत्रु को बर्बाद करने, पकड़ने, मारने के लिए लगाया हुआ, जो भारत की सीमाओं पर पिकेट की सक्रिया पर हो, यानी कि भारत की जो सीमाएँ हैं उन पर लगाया हुआ हो, अथवा पेट्रोलिंग, गश्त या कोई अन्य रक्षा ड्यूटी करने में लगाया हुआ संलग्न है या उसका भाग है। ड्यूटी अभिप्रेरित और उसके अंतर्गत ऐसे व्यक्ति द्वारा किसी ऐसी अवधि के दौरान की गई ड्यूटी है जो केंद्र सरकार द्वारा आदेशित, आदेश द्वारा किसी ऐसे क्षेत्र के प्रति निर्देश से जिसमें कोई व्यक्ति या व्यक्तियों का कोई वर्ग जो इस अधिनियम के अधीन है सेवा कर रहा हो, सक्रिय ड्यूटी घोषित किया जाएगा। तो दोस्तों इसमें बता दिया गया है भारत सरकार द्वारा किसी क्षेत्र विशेष में किसी भी, चाहे पिकेट पर लगाया हो, चाहे सीमा पर लगाया हो, चाहे किसी शत्रु को बर्बाद करने के लिए जो भी ड्यूटी पर गवर्नमेंट द्वारा आदेशित किया गया है उसमें अगर लगा हुआ है तो उसको सक्रिय ड्यूटी माना जाएगा। दूसरे में है बटालियन। बटालियन से तात्पर्य बल की यूनिट से है जो केंद्रीय सरकार द्वारा बटालियन के रूप में गठित की गई है, यानी सरकार द्वारा एक सब्सक्राइब नफरी को जिसमें विभिन्न पदों पर पदधारी होंगे उसकी जो बनावट की गई उसको यूनिट कहा जाएगा। सी में है सिविल अपराध। सिविल अपराध से तात्पर्य ऐसे अपराध से है जो दंड न्यायालय द्वारा विचारणीय है। तीसरा है, तीसरा सिविल अपराध हो गया। चौथा डी सिविल कारागार। सिविल कारागार से ऐसी जेल या स्थान प्रेरित है जिसका किसी आपराधिक कैदी के निरोध के लिए कारागार अधिनियम अठारह सौ चौरानवे, अब अठारह सौ चौरानवे एक अधिनियम है, अठारह सौ चौरानवे का नौ या तत्समय प्रवृत्ति किसी भी अन्य विधि के अधीन प्रयोग किया जाता हो तो वह सिविल कारागार की श्रेणी में आएगा। कमान ऑफिसर। दोस्तों कमान ऑफिसर से तात्पर्य ऐसा कोई कमांडेंट या कोई ऑफिसर से है जो उस यूनिट के बल में किसी ऐसे अलग प्रभाव का उस समय समादेशन कर रहा हो जिससे ऐसा व्यक्ति संबंधित है या संलग्न है और इस अधिनियम में उसके अधीन बनाए गए नियम के अधीन अपने कर्तव्यों, कर्तव्यों, कर्तव्यों का निर्वाह या कर्तव्य को निर्वाह कर रहा हो, यानी कि अपनी ड्यूटी का निर्वाह कर रहा हो जिस अधिनियम के द्वारा भारत सरकार ने सब्सक्राइब किया हो। एफ है दंड न्यायालय। दंड न्यायालय से तात्पर्य दंड प्रक्रिया संहिता, जो दंड प्रक्रिया संहिता है हमारी क्रिमिनल जो है सीआरपीसी जिसको penal code, criminal penal code उन्नीस सौ तिहत्तर के अधीन गठित भारत के किसी भाग में बने दंड न्यायालय से अभिप्रेत है। इसके बाद जी में है महानिर्देशक और अपर महानिर्देशक।
उप महानिदेशक और अपर महानिदेशक से, से धारा पाँच के अधीन बल के नियुक्त कोई उप महानिदेशक और अपर महानिदेशक से तात्पर्य है, यानी कि धारा पाँच में जो दिया गया या बनाए गए। प्रश्न नंबर, फिर नेक्स्ट पॉइंट है एच, महानिर्देशक या अपर महानिर्देशक। महानिर्देशक और अपर महानिर्देशक से तात्पर्य है धारा पाँच के अधीन नियुक्त बल के महानिदेशक और अपर महानिदेशक, यानी कि धारा पाँच जब पढ़ोगे तो उसमें दिया गया है सभी रैंकों के बारे में, आपको उसमें पढ़ लेना है। नेक्स्ट है आई। आई में शत्रु। शत्रु की क्या परिभाषा दी गई है? शत्रु से तात्पर्य ऐसे सभी सैन्य विद्रोही, सायुध, बागी, आयुध, बलवाकारी, जल दस्यु, आतंकवादी और ऐसा कोई सशस्त्र व्यक्ति भी है जिसके विरुद्ध कार्रवाई करना किसी ऐसे व्यक्ति का कर्तव्य है जो इस अधिनियम के अधीन है। यानी कि कोई मिलिटेंट हो, इंसर्जेंसी हो, कोई ऐसा व्यक्ति जो घातक हथियार बिना परमिशन के ले रखा हो और इस अधिनियम के अनुसार उसको बर्बाद करने, उसको पकड़ने, मारने के लिए लगाया गया हो, वो शत्रु ही कहलाएगा। जे में इनरोलमेंट पर्सन यानी कि की परिभाषा दी गई है। इनरोलमेंट पर्सन तात्पर्य उस अधिनियम के अधीन अभ्यावेशित और अपर ऑफिसर या अन्य व्यक्ति से अभिप्रेत है, यानी कि जो भी इस अधिनियम के अनुसार अधीन में अभ्यावेशित होगा या अपर ऑफिसर होगा वह व्यक्ति को इनरोलमेंट माना जाएगा। एल में दिया है बल न्यायालय, या बल न्यायालय की परिभाषा इसमें क्या दी गई? बल न्यायालय तात्पर्य धारा 76 में निर्देशित न्यायालय से अभिप्रेत है, यानी कि न्यायालय बल न्यायालय क्या होगा, जो धारा 76 में दिया गया है वह उससे तात्पर्य है। एम में दिया गया बल अभिरक्षा कस्टडी की परिभाषा दी गई है। बल कह लो, अभिरक्षा तो कस्टडी से एक तात्पर्य धारा 69 के अधीन बल के किसी सदस्य की गिरफ्तारी या परिरोध से अभिप्रेत है। इसको बल अभिरक्षा कह लो या कस्टडी कह लो की परिभाषा दी गई है। महानिरीक्षक, महानिरीक्षक तात्पर्य धारा पाँच के अधीन नियुक्त बल का महानिरीक्षक से अभिप्रेत है, ये परिभाषा महानिरीक्षक के लिए। उसके बाद ओ में दिया है जज अटर्नी जज, जज अटर्नी जज, अपर जज अटर्नी जज, जज कहने वाला उप जज अटर्नी जज और जज अटर्नी से तात्पर्य धारा 95 की उपधारा दो के अधीन नियुक्त जज अटर्नी जनरल, अपर जज अटर्नी, उप जज अटर्नी और जनरल जज अटर्नी से विपरीत है, यानी कि इसकी परिभाषा ये 95 में जो बताई गई उसके अनुसार है। बल का सदस्य, अब बल के सदस्य की परिभाषा, बल का सदस्य से तात्पर्य कोई ऑफिसर, कोई अधीनस्थ ऑफिसर और कोई अन्य ऑफिसर या अन्य अभ्यावेशित व्यक्ति से जो भी बल का ऑफिसर है, अधीनस्थ ऑफिसर है, अन्य ऑफिसर है या कोई भी अभ्यावेशी या भर्ती किया हुआ नियम के अनुसार वही बल का सदस्य माना जाएगा। क्यू में दिया अब अधिसूचना। अधिसूचना तात्पर्य राजपत्र में प्रकाशित अधिसूचना से है, यानी कि अधिसूचना क्या कहलाएगी, जो भी इस अधिनियम को पारित करने के लिए राजपत्र में प्रकाशित होगा उसको अधिसूचना कहलाएगा। नेक्स्ट है आर. आर में दिया है अपराध। अपराध से तात्पर्य अधिनियम के अधीन दंडनीय कोई कार्य लोप से विपरीत है और इसके अंतर्गत कोई सिविल अपराध भी होता है। नेक्स्ट है एस, ऑफिसर। ऑफिसर से तात्पर्य बल के ऑफिसर के रूप में नियुक्त वेतन पाने वाला कोई व्यक्ति से अभिप्रेत है, किंतु उसके अंतर्गत कोई अधीनस्थ ऑफिसर या अवर अधीनस्थ नहीं है। ऑफिसर मतलब अफसर, ऑफिसर, एक गजिस्टेड ऑफिसर में से मतलब जो बल में नियुक्त है और वेतन पा रहे हैं, इसमें अधीनस्थ अधिकारी या नीचे अवर रैंक के नहीं आएंगे। टी में दिया है विहित की परिभाषा, या इसको प्रिस्क्राइब कर ले। विहित से तात्पर्य इस अधिनियम के अधीन बनाए गए नियमों द्वारा विहित से विपरीत है, यानी कि इस अधिनियम के द्वारा जो बनाए गए नियम हैं उनसे अभिप्राय है। नियम यू में दिया नियम की क्या परिभाषा, नियम से तात्पर्य इस अधिनियम के अंतर्गत अधीन बनाया गया कोई भी नियम से प्रेरित है, यानी कि इस अधिनियम में जो भी नियम बनाए गए उनको नियम बोला जाएगा। नेक्स्ट है वी में अधीनस्थ अधिक, अधि, ऑफिसर, अधीनस्थ ऑफिसर या अधीनस्थ ऑफिसर अधिकारी बोल रहे हैं आप। अधीनस्थ ऑफिसर से तात्पर्य बल्कि सूबेदार मेजर या निरीक्षक या उपनिरीक्षक या सहायक उपनिरीक्षक के रूप में नियुक्त वेतन पाने वाला कोई भी अभिप्रेत है, यानी कि जो सूबेदार मेजर से लेके एएसआई सहायक सब इंस्पेक्टर तक सब अधीनस्थ अधिकारी की श्रेणी में आएंगे, परिभाषा है। डब्ल्यू वरिष्ठ अधिकारी ऑफिसर या अधिकारी। वरिष्ठ ऑफिसर से तात्पर्य उस व्यक्ति के संबंध में है, उपयुक्त है जो अधिनियम के अधीन प्रेरित है। अब ये तो परिभाषा दी गई। अब नंबर एक पे दिया, बल का कोई सदस्य जिसके मना समादेशन के अधीन नियमों के अनुसार तस्मय वह व्यक्ति है, उस व्यक्ति के उच्चतर रैंक या वर्ग या अथवा एक ही वर्ग के उच्चतर ग्रेड का कोई ऑफिसर, और जब एक व्यक्ति ऑफिसर नहीं है उसके अंतर्गत उस रैंक वर्ग या ग्रेड का कोई अधीनस्थ, अधीनस्थ ऑफिसर या अवर अधिकारी से तात्पर्य है। एक्स अवर ऑफिसर, अवर ऑफिसर तात्पर्य बल के हेड कांस्टेबल से अभिप्रेत है, यानी कि अवर ऑफिसर किसको बोलते हैं, हेड कांस्टेबल को। वाई में दिया यूनिट, यूनिट से अंतर्गत निम्न है।
बल के ऑफिसर और अन्य सदस्य का ऐसा कोई निकाय जिसके लिए कोई पृथक प्राधिकृत यानी कि स्थायन विद्यमान हो, उसको यूनिट कहेंगे। ऐसे व्यक्तियों का जो किसी अधिनियम के अधीन हो, कोई पृथक निकाय जो किसी सेवा में नियोजित है और पूर्वोत्तर किसी यूनिट की संलग्न है, उसको यूनिट कहा जाएगा। व्यक्तियों का ऐसा कोई अन्य पृथक निकाय जो ऐसे व्यक्तियों जो कि अधिनियम के अधीन पूर्ण एवं भा, भागत गठित है और केंद्र सरकार द्वारा यूनिट के रूप में विनिश्चित किया गया हो, वह भी यूनिट कहलाएगा। और धारा दो का उपखंड दो, उपरोक्त सभी परिभाषाएँ शब्दों और पदों के जो भी अधिनियम के उपयुक्त हैं और परिभाषित नहीं है, किंतु भारतीय दंड संहिता 1860 का 45 और सेना अधिनियम 1850 का जो 46, राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम 1986 में परिभाषित किया, वही अर्थ है कि संहिता का उन अधिनियमों में वर्णित किया गया है। अधिनियम दो का उपखंड तीन में उस अधिनियम में किसी ऐसी विधि जो कि जम्मू कश्मीर राज्य में प्रवृत्त रही है या नहीं है, प्रतिनिर्देशित या अर्थ लगाया गया है, उस राज्य में विधि के नीति निर्देश है। तो दोस्तों आज के मैं वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में हम आपको और बड़ा वीडियो बनाएँगे, ये हमने आज ही शुरू किया है। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दे, दोस्तों को शेयर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर ले। वीडियो देखने थैंक यू, धन्यवाद।